बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ जहाँ भी होंगे खैर आफ़ियत से होंगे। आज हम बहुत ही खूबसूरत एम्ब्रॉयडरी एप्लिक का कट वर्क रेडी करेंगे, एक पैच वर्क रेडी करेंगे। बहुत ही खूबसूरत स्लीव का डिज़ाइन है ये। तो ये डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले मैं पेपर लूँगी। पेपर के ऊपर मैं आपको ये फ्लावर ड्रॉ करना बताऊँगी। इसके बाद मैं कैनवस पेपर के ऊपर प्रॉपर इस डिज़ाइन को ड्रॉ करूँगी। तो ये मैंने पेपर लिया है, तो पेपर के बिल्कुल सेंटर से हम पेपर को इस तरह से फ़ोल्ड करेंगे। फ़ोल्ड करने के बाद अब पेपर के बिल्कुल सेंटर में मैं फ्लावर ड्रॉ करना स्टार्ट करूँगी। सबसे पहले इस तरह से मैं क्रॉस में दो बॉक्स ड्रॉ करूँगी और वन बॉक्स के एजिस वाली साइड से इस तरह से मैं फोर साइड पर लाइन ड्रॉ करूँगी। ठीक है, वन साइड जो का जो बॉक्स है उसकी वन साइड से इस तरह से मैं फोर साइड पे लाइन ड्रॉ करूँगी और हर लाइन के ऊपर इस तरह से मैं बॉक्स की सूरत में पट्टियाँ ड्रॉ कर लूँगी। अगर आप नए तो मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को भी ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा। इसी तरह से मैं जो बाकी थ्री लाइंस हैं इनके ऊपर भी इसी तरह से इन पट्टियों को ड्रॉ कर लूँगी और ये बहुत ही खूबसूरत सा फ्लावर रेडी हो चुका है। अब मैं कैनवस पेपर लूँगी, इसी प्रोसीजर को फॉलो करते हुए ये मैं थ्री फ्लावर्स ड्रॉ कर लूँगी। और अब फैब्रिक लेंगे जिसके ऊपर हमने ये डिज़ाइन बनाना है, तो इस फैब्रिक के ऊपर इस कैनवस पेपर को इस तरह से हम पेस्ट कर लेंगे प्रेस की मदद से। ये मेरे पास दो थ्रेड है, एक रेशमी थ्रेड है, एक आम थ्रेड है जिससे हम कपड़े सिलाई करते हैं। तो इन दोनों को मैं बॉबिन में फ़िल कर लूँगी। बॉबिन में फ़िल करने के बाद इस तरह से हम इस पैच के ऊपर एम्ब्रॉयडरी करना स्टार्ट करेंगे। बिल्कुल आउटलाइन के ऊपर हम ये एम्ब्रॉयडरी करेंगे और हम सीक्वेंस के साथ ये एम्ब्रॉयडरी करेंगे। पहले वन साइड से हम एम्ब्रॉयडरी करना स्टार्ट करेंगे, जो वन लाइन है उस साइड से हम एम्ब्रॉयडरी करेंगे। फिर इसी तरह से हम इसे घुमाते हुए दूसरी लाइन की तरफ कन्वर्ट करेंगे और इसी तरह से हम इस साइड पर भी इसी आउटलाइन के ऊपर एम्ब्रॉयडरी करेंगे। सारे पैच के ऊपर इसी तरह से हम आउटलाइन के ऊपर एम्ब्रॉयडरी कर, कर लेंगे। ठीक है, एम्ब्रॉयडरी करने के बाद इस तरह से ये हमारा एम्ब्रॉयडरी पैच वर्क रेडी हो जाएगा। ठीक है, इसे हम हम कावी की मदद से जो इसके अंदर एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कावी की मदद से रिमूव करेंगे। ठीक है, इसे हमने एक कट वर्क की शक्ल देनी है, तो जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है एम्ब्रॉयडरी के बिल्कुल साथ बराबर जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कावी की मदद से रिमूव करेंगे। इस बात का ख्याल रखेंगे कि जो हमने एम्ब्रॉयडरी की है वो ख़राब नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल उसके बराबर जो साथ कपड़ा है उसे हम रिमूव करेंगे।
ठीक है, इस तरह से हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को रिमूव कर लेंगे कावी की मदद से और जो बाकी थोड़ा बहुत फैब्रिक रह जाएगा उसे हम कटर से रिमूव करेंगे। अगर आपके पास कावियाँ या कटर नहीं है तो आप स्मॉल सीज़र का भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह से हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को रिमूव करेंगे। अब ये हम ऑर्गेन्जा का फैब्रिक लेंगे। इस ऑर्गेन्जा के फैब्रिक की जो विड्थ है वो ऑलमोस्ट टेन इंच है और जो लेंथ है वो हमने स्लीव के फैब्रिक के अकॉर्डिंग टू ली है। तो अब इस कट वर्क को हम इस फैब्रिक के ऊपर रखते हुए पेस्ट कर लेंगे। पहले एडजस्ट करेंगे अच्छे से, फिर हम यू एच यू की मदद से पेस्ट करेंगे। हम इसे पिन अप नहीं करेंगे, पिन अप से सही तरह से ये स्टिच नहीं हो, होगा, तो इसलिए हम यू एच यू की मदद से इस कट वर्क को पेस्ट करेंगे ताकि हम इस कट वर्क को आसानी से इस आउटलाइन के साथ साथ स्टिच कर सकें। तो इस तरह से हम इस कट वर्क को पेस्ट कर लेंगे इस फैब्रिक की वन साइड पर और फिर इस कट वर्क की आउटलाइन के साथ साथ हम इसे स्टिच कर लेंगे। अगर आप नए तो मेरे चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे चैनल पे विज़िट ज़रूर कीजिएगा। आपको हर तरह का डिज़ाइन मिल जाएगा, गले का भी, गले के भी डिज़ाइन मिलेंगे, प्लाज़ो के भी डिज़ाइन मिल जाएंगे, स्लीव और दामन के भी डिज़ाइन मिल जाएंगे। तो इस तरह से हम इस कट वर्क की आउटलाइन के साथ साथ इस कट वर्क को स्टिच करेंगे। तमाम कट वर्क को हम इसी तरह से स्टिच कर लेंगे ताकि इस डिज़ाइन में मजबूती है, तो इसलिए हम इस कट वर्क को स्टिच करेंगे। आफ्टर वॉशिंग भी ख़राब नहीं होगा। तो ये हमने स्टिच कर लिया है। अब ऑर्गेन्जा के वन साइड पे तो हमने कट वर्क को पेस्ट करके स्टिच कर लिया है। अब जो दूसरी साइड है इस ऑर्गेन्जा फैब्रिक की, इसे हम एक खूबसूरत सा डिज़ाइन देंगे। जो इसके अंदर थ्रेड है उसे हम सुई की मदद से निकाल लेंगे, रिमूव करेंगे। ठीक है, ये आजकल काफ़ी इन है, तो हम इसे सुई की मदद से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हम निकाल लेंगे। ये हमने निकाल लिया एक्स्ट्रा फैब्रिक। ठीक है, बहुत ही खूबसूरत न्यू लेटेस्ट डिज़ाइन है ये, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, अपने कपड़ों के ऊपर ज़रूर ये बनाइएगा डिज़ाइन। ये स्लीव के अलावा हम दामन के ऊपर भी बना सकते हैं। अभी हमने फैब्रिक लिया, स्लीव का फैब्रिक है ये, जिसके साथ हमने इस पैच को स्टिच करना है। तो इस पैच की बैक साइड को रखते हुए इस तरह से किनारे से हम इसे स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमारा खूबसूरत सा पैच रेडी हो चुका है। इंशाल्लाह ये आपको ज़रूर पसंद आया होगा और कमेंट्स में अपनी राय प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर दीजिएगा। और जहाँ भी अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।